नमस्कार, target with Alok online institute में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। संघ लोक सेवा आयोग और विभिन्न राज्यों की लोक सेवा आयोग की तैयारी के लिए target with Alok online institute में target IAS PCS online batch 15 सितंबर से प्रारंभ है, जिसमें प्रवेश प्रक्रिया अभी जारी है। इस बैच में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए आपको मिलेगा देश के जाने माने विषय विशेषज्ञों का मार्गदर्शन। यहाँ सामान्य अध्ययन के विशाल पाठ्यक्रम से जुड़ी हर समस्या का होगा समाधान, चाहे वो समस्या हो प्रारंभिक परीक्षा के बदलते हुए प्रारूप के अनुसार विश्लेषणात्मक प्रश्नों की, या फिर बात करें मुख्य परीक्षा में लेखन शैली की, या फिर समस्या हो सीसैट और निबंध के लिए प्रशासनिक सोच विकसित करने की, क्योंकि हम सिर्फ पढ़ाते ही नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता भी विकसित करते हैं। आलोक सर के कुशल निर्देशन में देश के विषय विशेषज्ञों की टीम के साथ इस बैच में आपको मिलेगा 1150 घंटे की सटीक व रणनीतिक कक्षाएँ, मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का अंतर विषयक समझ के साथ अध्ययन, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित, सारगर्भित और अद्यतन नोट्स, सीसैट की कक्षाओं का विस्तृत कवरेज और अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएँ। तो आज ही ज्वाइन करें target IAS PCS online batch और विद्यार्थी नहीं प्रशासक बनिए। इस बैच से जुड़ने के लिए nine nine one eight triple zero four five four पर एंट्री आईएएस लिखकर व्हाट्सएप करें। इस बैच से जुड़ी किसी भी जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। और अब चलिए खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। देश के किसान आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक के विरोध में सड़कों पर उतरे। किसानों ने माना जमाखोरी और कालाबाजारी की आज़ादी का विधेयक, तो बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इसे क्रांतिकारी और किसानों के लिए बताया लाभकारी। चीन की जासूसी के मुद्दे को लेकर कांग्रेस सांसद स्थगन प्रस्ताव के लिए सदन में दिया नोटिस। स्थगन प्रस्ताव को लोक महत्व के मुद्दे पर चर्चा करने के लिए किया जाता है पेश। सामान्य कार्य को रोककर निष्कर्ष तक पहुंचना होता है आवश्यक। तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। केंद्र सरकार द्वारा हाल में पेश किए गए तीन विधेयकों का देश भर के किसान खासा विरोध कर रहे हैं। कृषि सुधार के दावों के मद्देनजर केंद्र सरकार ने तीन विधेयक पेश किए थे, जिसमें आवश्यक वस्तु अधिनियम में संशोधन का प्रस्ताव, ठेके पर खेती को बढ़ावा दिए जाने की बात और राज्यों की कृषि उपज और पशुधन बाजार समितियों के लिए अब तक चल रहे कानूनों में संशोधन का प्रस्ताव शामिल है।
देश के किसान संगठनों का आरोप है कि नए कानूनों के लागू होने पर कृषि क्षेत्र भी पूंजीपतियों या कारपोरेट घरानों के हाथों में चला जाएगा और इसका नुकसान किसानों को ही होगा। किसानों का सबसे ज़्यादा विरोध तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, पंजाब और हरियाणा राज्यों में देखने को मिला है। कोरोना महामारी को लेकर लागू प्रक्रिया संहिता की धारा 144 के बावजूद भी किसान संगठन इन तीनों विधेयकों का विरोध कर रहे हैं। पंजाब में विरोध प्रदर्शनों को देखते हुए मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने किसानों से अपील की है कि वो अपने विरोध के क्रम में वाहनों की आवाजाही और रास्तों को ब्लॉक न करें। हालाँकि 144 का उल्लंघन करने वाले किसानों के खिलाफ दर्ज हुए मामलों को वापस लेने के लिए मुख्यमंत्री ने किसानों को आश्वस्त किया है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों के उत्पाद, व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सुविधा विधेयक, मूल्य आश्वासन और कृषि सेवा विधेयक और आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक को लोकसभा में पेश किया, जो इससे संबंधित अध्यादेशों का स्थान लेंगे। आपको बता दें कि इसमें से आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक लोकसभा से पारित भी हो चुका है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा कि ये तीनों विधेयक महत्वपूर्ण, क्रांतिकारी और किसानों के लिए लाभकारी होंगे। नड्डा ने इस मुद्दे को लेकर कांग्रेस पर राजनीति करने का आरोप लगाया। हालाँकि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए के प्रमुख घटक शिरोमणि अकाली दल ने भी इन विधेयकों को लेकर चिंता जताई है। विरोध कर रहे किसानों ने आवश्यक वस्तु अधिनियम में संशोधन को जमाखोरी और कालाबाजारी की आज़ादी का विधेयक माना है। इन विधेयकों को किसान मंडी तोड़ो, न्यूनतम समर्थन मूल्य को खत्म करने वाले और कारपोरेट ठेका खेती को बढ़ावा देने वाले विधेयक के रूप में देख रहे हैं। सार्वजनिक महत्व के किसी मुद्दे पर सदन का ध्यान आकर्षित करने के लिए सदन में स्थगन प्रस्ताव को लाया जाता है। बीते दिनों में ऐसा ही एक मुद्दा काफ़ी चर्चा में रहा। दरअसल मीडिया खबरों में चीन के लिए जासूसी का मुद्दा बीते दिनों चर्चा का एक विषय बना हुआ था। इसी मुद्दे को मद्देनजर रखते हुए कांग्रेस के दो सांसदों ने चीन द्वारा भारत के दस हजार से अधिक व्यक्तियों और संगठनों पर निगरानी के मुद्दे पर चर्चा करने के लिए स्थगन प्रस्ताव को लाने का नोटिस दिया है। इसके अलावा कांग्रेस सांसद ने चीन की मंशा का सामना करने के लिए केंद्र सरकार से साइबर सुरक्षा पर भारत के प्रयासों को और अधिक मजबूत करने का भी आग्रह किया है। आपको बता दें कि सदन में स्थगन प्रस्ताव तभी लाया जाता है जब किसी अविलंबनीय लोक महत्व के मामले की ओर सदन का ध्यान आकर्षित करना होता है।
सामान्य तौर पर इसमें ऐसे मामले होते हैं जिसके गंभीर परिणाम होने की संभावना होती है और उसका प्रभाव समूचे देश की सुरक्षा पर पड़ता हो। इतना ही नहीं, स्थगन प्रस्ताव के लिए यह भी आवश्यक है कि सदन को अपने सामान्य कार्य को रोककर उस विषय पर तत्काल विचार करना आवश्यक हो। आसान भाषा में कहें तो स्थगन प्रस्ताव एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके स्वीकृत होने पर लोक महत्व के किसी निश्चित मामले पर चर्चा करने के लिए सभा का सामान्य कार्य रोक दिया जाता है। स्थगन प्रस्ताव के लिए इसका विषय प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से केंद्र सरकार के कार्यकरण से जुड़ा होना आवश्यक है और उसमें इस बात का स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए कि सरकार संविधान और कानून के प्रावधानों के अनुरूप अपने कर्तव्यों का पालन करने में असफल है। यहाँ एक बात ध्यान देने लायक है कि राज्य सरकार से संबंधित मामलों को स्थगन प्रस्ताव के तहत स्वीकार नहीं किया जा सकता, लेकिन यदि कोई मामला किसी राज्य के संवैधानिक घटनाक्रमों और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति जैसे संवेदनशील वर्गों से जुड़ा है तो इसका भी विचार स्थगन प्रस्ताव के तहत किया जा सकता है। इस प्रकार के किसी प्रस्ताव को स्वीकार और अस्वीकार करने की पूरी शक्ति सदन के पीठासीन अधिकारी को होती है, लेकिन पीठासीन अधिकारी को ऐसे किसी प्रस्ताव को स्वीकार करने या अस्वीकार करने के कारणों को बताना आवश्यक नहीं है। नियम के मुताबिक सदन का कोई सदस्य किसी एक बैठक के लिए एक ही स्थगन प्रस्ताव की नोटिस दे सकता है। इसके साथ ही संसदीय परंपरा के अनुसार राष्ट्रपति के अभिभाषण के दिन स्थगन प्रस्ताव को नहीं लिया जाता और उस दिन की प्राप्त सूचनाओं को अगली बैठक के लिए प्राप्त सूचना माना जाता है। सत्रावधि के दौरान स्थगन प्रस्ताव उस दिन 10 बजे से पूर्व दी जानी चाहिए। अगर कोई सूचना इस अवधि के बाद मिलती है तो इस सूचना को अगली बैठक के लिए मान लिया जाता है। सामान्य तौर पर किसी स्थगन प्रस्ताव को तब तक स्वीकार नहीं किया जाता जब तक उसके तथ्य निश्चित नहीं होते। इसका संबंध हाल की किसी विशेष घटना से होना चाहिए। स्थगन प्रस्ताव पर एक बार चर्चा शुरू होने के बाद बिना किसी रुकावट के उस प्रस्ताव के निष्कर्ष तक पहुंचना आवश्यक होता है। ऐसे में देखा जाए तो स्थगन प्रस्ताव में संसद की कार्यवाही को स्थगित करने की शक्ति होती है। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। वैज्ञानिकों ने 14 सितंबर को बताया कि उन्होंने निर्जन शुक्र ग्रह पर जीवन के संभावित संकेतों का पता लगाया है। इन वैज्ञानिकों ने शुक्र ग्रह के अम्लीय बादलों में फॉस्फीन नामक एक गैस का पता लगाया, जो यह इंगित करता है कि पृथ्वी के निकट जीवाणुओं का निवास हो सकता है।
हवाई में जेम्स क्लार्क मैक्सवेल टेलीस्कोप का उपयोग करके एक अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक समूह द्वारा शुक्र ग्रह में पहली बार फॉस्फीन की उपस्थिति को देखा। यह शोध वैज्ञानिक पत्रिका नेचर एस्ट्रोनॉमी में प्रकाशित हुआ। आपको बताते चलें कि फॉस्फीन परिवेशी तापमान पर एक ज्वलनशील, रंगहीन और विस्फोटक गैस है। इससे लहसुन या सड़े हुए मछली की गंध आती है। दिल्ली में संसद की नई इमारत बनाने का ठेका दिग्गज कंपनी टाटा को मिल सकता है। टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड ने संसद की नई इमारत बनाने के लिए तकरीबन आठ सौ बासठ करोड़ रुपए की बोली लगाई। वहीं engineering company L and T limited ने नया संसद भवन बनाने के लिए आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए की बोली लगाई थी। टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड ने एल वन बोली जीती है, न कि यह अंतिम बोली है, लेकिन टाटा को काम मिलने की संभावना प्रबल है, जिसकी प्रमुख वजह प्रतिद्वंदियों का रेस से बाहर हो जाना है। संसद के नए भवन का निर्माण लुटियंस दिल्ली जोन में ही किया जाएगा। इसका निर्माण सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। इसका निर्माण अगले 21 माह में हो सकता है। केंद्रीय लोक निर्माण विभाग के अनुसार संसद का नया भवन प्लॉट नंबर 118 बनाई जाएगी, जो parliament house स्टेट में स्थित होगी। गुजरात के जामनगर स्थित आयुर्वेद संस्थानों को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा देने के लिए लाए गए विधेयक को संसद की मंजूरी मिल गई है। राज्यसभा ने 16 सितंबर को आयुर्वेद शिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान विधेयक 2020 को चर्चा के बाद ध्वनिमत से पारित कर दिया। हालाँकि इस विधेयक को लोकसभा में पिछले ही सत्र में पास करा लिया गया था। विधेयक में जामनगर स्थित गुजरात आयुर्वेद विश्वविद्यालय परिषद में विभिन्न आयुर्वेद संस्थानों का विलय कर राष्ट्रीय महत्व का दर्जा प्रदान करने का प्रावधान किया गया है। तीन आयुर्वेदिक संस्थानों, स्नातकोत्तर आयुर्वेद शिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान, गुलाब कुंवरबा आयुर्वेद महाविद्यालय और आयुर्वेद औषधि विज्ञान संस्थान के विलय का विधेयक में प्रस्ताव किया गया है। कोरोना महामारी की वजह से कॉन्टैक्टलेस या digital payment को बढ़ावा देने के लिए टाइटन कंपनी ने भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई के साथ मिलकर contactless payment घड़ी टाइटन पे लॉन्च किया है। इस घड़ी को SBI mobile banking app YONO से लैस किया गया है। इस घड़ी की मदद से उपभोक्ता अब पॉइंट ऑफ सेल यानी पीओएस मशीनों से बिना डेबिट कार्ड इस्तेमाल किए भी भुगतान कर सकेंगे। इसमें एसबीआई बैंक कार्ड को स्वाइप करने की ज़रूरत नहीं है। ग्राहक बिना पिन के दो हज़ार रुपये तक का भुगतान कर सकेंगे। घड़ी की स्ट्रैप में एक सुरक्षित सर्टिफाइड नियर फील्ड कम्युनिकेशन यानी एनएफसी चिप है, जो एक standard contactless SBI debit card के सभी सुविधाओं को इनेबल करेगी। इस सुविधा का लाभ योनो के 260 लाख रजिस्टर्ड यूजर को ही मिलेगा।
लोकसभा ने सांसदों के वेतन में एक वर्ष के लिए 30 प्रतिशत कटौती करने वाले प्रावधान के एक विधेयक को मंजूरी दे दी। इस धनराशि का उपयोग कोविड 19 महामारी के कारण उत्पन्न स्थिति से निपटने के लिए किया जाएगा। लोकसभा में संक्षिप्त चर्चा के बाद संसद सदस्य वेतन भत्ता एवं पेंशन संशोधन विधेयक 2020 को ध्वनिमत से मंजूरी दे दी। यह विधेयक इससे संबंधित संसद सदस्य वेतन भत्ता एवं पेंशन अध्यादेश के स्थान पर लाया गया है। इसके माध्यम से सदस्यों के वेतन भत्ता एवं पेंशन अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में संशोधन किया गया। कोरोना महामारी के बीच इस अध्यादेश को 6 अप्रैल को मंत्रिमंडल की मंजूरी मिली थी और 7 अप्रैल को यह अध्यादेश प्रभावी हुआ था। 15 सितंबर को Engineer's day के अवसर पर डाक विभाग द्वारा भारत के पहले एंटी सैटेलाइट मिसाइल यानी ए सैट के नाम पर डाक टिकट जारी किया गया। आपको बताते चलें कि रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ में 27 मार्च 2019 को ओडिशा के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से एंटी सैटेलाइट यानी ए सैट मिसाइल का सफल परीक्षण किया था। यह मिसाइल लो अर्थ ऑर्बिट यानी एलईओ में इंडियन ऑर्बिटिंग टारगेट सैटेलाइट है, जिसे हिट टू किल में शामिल किया गया। यह डाक टिकट जारी करना भारत के वैज्ञानिकों के सम्मान को दर्शाता है। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।